हेलो फ्रेंट्स वेलकम चाहए यूट्यूब चैनल मॉम्स बेबी कैसे आप सब आप सब आप सभी बहुत अच्छी होंगे हल्दी होंगे एंड सेफ होंगे फ्रेंट्स आज हम इस टोपिक के बारे में बात करने चारहे हैं वो टोपिक ये है कि Pregnancy के साथ में और आठमे मीनी में हमारे साथ क्या होता है यह कौन सी गल्थिया है जो नहीं करने चाहिए तो फ्रेंट्स वीडियो को लाज्ड सक चुरूर दिक्एगा चैनल पर फर्स टाइम आये हैं तो नीचे रेट कलर के सब्सक्राइब पर प्लिक करेज़ेगा साथ की साथा बेल आइकन को दबाईएगा जिससे कि आपके पास आने वाले सबी वीडियो के नोटिफिकेशन पहुंच सकें तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं फिर्स हम बात कर रहे हैं कि प्लेगनेंसी की साथ में और आत्मे महिनी में हमें क्या गल्तिया नहीं करने चाहिए उसके अंदर सबसे पहली गल्ती यह आजाती है कि हमें कोई भी काम जुकर नहीं करना चाहिए क्योंकि अब हमारे बेपी का जो वेट है वो बहुत केर हो जाता है और हमारा पेट बेजब बढ़ जाता है तो हमें साथ में महिनी में जुकर काम करना बंद कर देना चाहिए इवन तो हमें फोर मन्त के बाद कोई भी काम जब जुकर नहीं करना चाहिए अगर आपको जुकना पड़ता भी है तो सबसे पहले तो आप अपने साथ वाले की help ले अगर आपके साथ कोई नहीं है तो आप घुटनों के बार बैठ कर चीज को उठा सकते हैं और धीरे धीरे ही फिर उठें इससे क्या होता है कि अगर आप बार बार जुकते हैं तो बच् जटके से जुकते या उठते हैं तो बच्चे के गले में गर्णल फसने का भी डर हैता है सेकंड गलती है कि हमें इन दो मीनों में कोई ऐसा काम नहीं करना जिसे कि हमारी premature delivery हो सके क्योंकि यह ऐसे टूमंत होते हैं जब हमें premature delivery का डर बहुत ज़ादा रहता है उसमें सबसे जाता है traveling कि हमें किसे भी ऐसी जगा पर नहीं जाना चाहिए खासकर हमें हिल स्टेशन को वाइट करना चाहिए जिससे कि हमारी premature delivery नहीं हो सके and second चीज आती है कि आपको सोने का ध्यान रखना चाहिए कि आपको सही position में सोना चाहिए आप कोशिश करें कि आप left side करवट लेक अगर जटके से गरवट बदलते हैं तो भी गर्बनाल का फसने का डर रहता है तो यह ऐसे points हैं कि जो हमें गलतियां कर सकते हैं हमें गलतियों को बिल्कुल भी नहीं करना है क्योंकि अगर हम यह गलतियां करते हैं तो हमारे बच्चे का विकास भी रुक जाता है और अब 7 और 8 मेहने तक कितना दिकास हो जाता है क्या होता है कि यह अब हमारा बच्चा पुआ अच्छे सी ग्रोव कर रहा होता है तो उसका वजन एक डेड़ यह दो किलो भी हो सकता है मैक्सिमम इस टाइम पे जो बच्चे का वजन होता है वो एक से डेड़ किलो के बीच में होता है और बच्चे के जो लंबाई है वो 14 से 16 इंच के बीच हो जाती है और अब बच्चा अंदर घूमना शुरू कर देता है बच्चा हिचकी अलता है बच्चा किक मारता है अगर आ है बहुत अच्छे से बच्च आप गर्भ संस्कार भी देंस काहा जाता है कि अगर अगर बच्चे के माइन डिव्यल्पमेंट बहुत अच्छी होती है बच्चा Но Memo ताकि बच्चा संसकारी बने तो आम चलु चाहें याँ बच्शे को इस टाइक पर गर्ब दे सकते तक क्योंके अब वो बहार की आवाज्यों को अच्छे से सुन सकता है अब बताते कि आपके साथ 7 अच्वे, 8 मीने में क्या होता है, आपको कौन कौन सी परशानिय हो सकती है, सबसे बेदे परशानी तो यह आती है है वह आम बात है लेकिन अगर आपकी सुजन हातों या मुह पर ज्यादा आजाती है तो आपको डॉक्टर से बात करने चाहिए क्योंकि वह अच्छी नहीं होती है सेकेंड आपको यह परिशाननी आ सकते हैं कि अपको कॉन्ठरक्शन होने शुरू हो जाते हैं मतलब की वह पिलकुल थोड़े से होते हैं जैसे कि आपको डेट के टाइम पर फीक हो जाते हैं तो भी आपको घबराने की जूरत नहीं है लेकिन आपको contraction या पेट दर्द बहुत जादा हो रहा है मतलब कॉंटी न्यूसली हो रहा है इस मीन कि वह साही नहीं प्रेमेच्यूर डिलिवरी का तो आप डॉक्टर से जिरूर कंसल्ट कर सकते हैं आपका पेट कड़क रह सकता है तो भी आपको टेंशन लेने की सुझत नह करती है कि यूनि पे द्बाव पढ़ना शुरू हो जाता है क्योंकि अगawat बेबी टिया हो हमारा नीचे की और की सिर्शें आना शुरू जाता है तो उसका सारा व्यूरीन यूरीन हाने की समस्षाえば्हाइर फरीर कर शाक् Remember यह अश्वारी परश्यानी सब्सक्रा और इस मन्त में आपके बेबी का विकास भी अच्छे से हो जाता है और आपको कुछ गलतियां है जो नहीं करनी है वो भी आपको ख्यान रखनी होंगी तो वीडियो को complete जुरूर देखिएगा और वीडियो शियर कीजिएगा क्या होता है आप प्रेगन नहीं है लेकिन आपके फैमिली फ्रेंड सिर्कल में अगर कोई प्रेगनेंट है तो उसके लिए वीडियो हेल्पुल हो सकता है ओकी बबाई ठीक केर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में